बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा Class One का लेक्चर नंबर है 23। आज हम पेज नंबर 48 से स्टार्ट करेंगे। जी क्या दिया गया है? Ordinal numbers. Look at the zoo train. Using ordinal numbers we can tell the position of an animal in a group. सबसे पहले तो आपको बताना चाहिए ऑर्डिनल नंबर्स क्या हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8, जब इनको ऑर्डर्स में लिखा जाता है या पढ़ा जाता है तो उनको बोल देते हैं ऑर्डिनल नंबर्स। ठीक है, 1 से लेके सो ऑन आप इसे 50 तक ले लें या 100 तक ले लें। यहाँ पे आपके पास 10 तक दी गई हैं एग्जांपल्स। जब 1 से लेके 10 तक आप काउंट करते हैं तो उनको बोलते हैं ये ordinal numbers. Using ordinal numbers 1 2 3 को आपने यूज़ करते हुए we can tell the position of an animal in a group. जी देखिए, उन्होंने आपको एक ट्रेन दी है, उसमें वन बाय वन सारे एनिमल्स को बिठाया हुआ है और उन्होंने आपसे क्या कहा है कि आपने ऑर्डिनल नंबर्स को यूज़ करते हुए, ये जैसे, जैसे मैंने आपको बताया कि 1 2 3 4 5 6, इसी तरह उन्होंने 10 तक बताया हुआ है सारे एनिमल्स का। ठीक है, 6 7 8 9 10 10 उन्होंने वो ऑर्डिनल नंबर्स खुद राइट किए हुए हैं, लेकिन हमने ऑर्डिनल नंबर्स को देखते हुए 1 2 3 4 जो नंबर्स दिए गए हैं इनको देखते हुए आपने पोजीशन बतानी है। ये क्या नंबर है लाइन की, हमने एनिमल्स की पोजीशन बतानी है। फर्स्ट है, देन रैबिट की सेकंड है। इनको पोजीशन बोलते हैं ना, आपको पता है जैसे क्लास में आपका रिजल्ट आने के बाद आपकी पोजीशंस अनाउंस की जाती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड। ठीक है, इसी तरह आपने ये ट्रेन में बताना है वन वन जो एनिमल्स बैठाए गए हैं उनकी पोजीशंस क्या हैं, वो साथ उन्होंने राइट की हुई हैं। लिखी हुई है नंबर 1 पे क्या पोजीशन दी गई है लाइन की, फर्स्ट। रैबिट की क्या पोजीशन मेंशन की गई है, सेकंड। फ्रॉग की क्या पोजीशन दी गई है, थर्ड। मोंकी की पोजीशन बताई गई है फोर्थ। ये स्पेलिंग भी आपने याद करने हैं साथ साथ, जो भी पोजीशंस में स्पेलिंग है first second third fourth tenth तक आपने सारे याद करने हैं। ओके, उसके बाद लाइन की क्या पोजीशन बताई गई है, फिफ्थ। क्रोकोडाइल की बताई गई है सिक्स्थ। उसके बाद ये आपकी डियर की बताई गई है, इनकी बताई गई है सेवन्थ। एट्थ की, एट्थ पे पोजीशन, पोजीशन पे कौन सा एनिमल है आपका, माउस। जिराफी आपका रहता है नाइन्थ मार्क्स, नाइन्थ वाले पोजीशन पे, नाइन्थ नंबर्स पे है ये। और एलिफेंट जो है वो लास्ट पोजीशन पे है, टेंथ पोजीशन पे है ये। दोबारा से मैं आपको बता देती हूँ कि इस पेज पे आपने क्या लर्न करना है। पेज नंबर 48 पे सिर्फ आपका ये बताया गया है, नंबर्स आपको दिए गए हैं, ऑर्डिनल नंबर्स दिए गए हैं, अरेंज करके 1 से लेके 10 तक बताया गया है। एक ट्रेन बना के उसमें डिफरेंट एनिमल्स को बिठाया गया है और उन्होंने बताया है कि आपने लिखना है कि फर्स्ट पे अगर लाइन है तो उसकी पोजीशन क्या है, फर्स्ट। सेकंड पे रैबिट है, थर्ड पे अगर ये फ्रॉग है तो ये आपने ये देखें थर्ड लिख देना, ठीक है। इसी तरह मोंकी का आपने बताना है ये फोर्थ पे है, लाइन आपका फिफ्थ पे है। जस्ट हमने उसकी पोजीशन जो है वो अनाउंस कर देनी है, जैसे उन्होंने साथ मेंशन भी की हुई है। और मैंने आपको बताया इसकी आपने स्पेलिंग अच्छी तरह याद करनी है क्योंकि नेक्स्ट पेज में हमने ये राइट करने हैं। ऑर्डिनल नंबर्स देखते हुए आपने साथ साथ पोजीशंस बतानी है, कौन सा एनिमल कौन सी पोजीशन पे है। Now look at the page number 49। First question देखिए उन्होंने आपसे क्या पूछा है। Look at these animals from the zoo train on the previous page. जैसे मैंने आपको बताया था प्रीवियस पेज पे जो एनिमल्स ट्रेन बताई गई है उसमें जो जू ट्रेन उन्होंने बनाई गई है वो कह रहे हैं उसको अच्छी तरह पढ़ लें, उसको अच्छी तरह देख लें। They are in the wrong order. यहाँ पे इन्होंने रॉन्ग ऑर्डर में लिखे हुए हैं, रॉन्ग तरतीब में एनिमल्स बनाए हुए हैं। हमने क्या करना है, put them in the right order by writing in the box. जो राइटिंग यहाँ पे जो आपने राइट करना है वो मिसिंग एनिमल्स की पोजीशन है। आपने देखें उन्होंने एनिमल्स बताए हैं आपको, आपने यहाँ पे उनकी पोजीशन मेंशन कर देनी है। जैसे अब ये गलत है, क्रोकोडाइल हमें पता है फर्स्ट पे नहीं था, फर्स्ट पे क्या था आपका ये लाइन। देखें जैसे उन्होंने यहाँ पे ये राइट कर दिया, इसी तरह उन्होंने कहा है आपने put them in the right order by writing. आपने लिख के बताना है कौन सा एनिमल बॉक्स में कौन सी जगह पे था। इन the box, ये आपके पास बॉक्स मौजूद है, यहाँ पे आपने पोजीशन राइट करनी है। इसलिए मैंने आपसे कहा था पेज नंबर 48 पे जो हमने अभी पढ़ा है ट्रेन में उन्होंने बताया वो पोजीशन आपने अच्छी तरह याद करनी है। अब हम देखते हैं क्रोकोडाइल की क्या पोजीशन थी, सिक्स। तो अब यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, सिक्स, ठीक है। जैसे यहाँ पे उन्होंने आपको एग्जाम्पल में फर्स्ट बताया कि लाइन था आपका फर्स्ट नंबर पे और क्रोकोडाइल आपका था सिक्स नंबर पे। Then हम देखेंगे फर्स्ट उन्होंने लिखा हुआ है कि मोंकी कौन सी पोजीशन पे था। साथ साथ आप पेज नंबर 48 पे देखते जाएंगे कि मोंकी उन्होंने कौन सी पोजीशन पे बताया था, फोर्थ। अब यहाँ पे फोर्थ राइट कर दें, F O U R T H, ठीक है। आप देखें आपका जिराफी था नाइन्थ पोजीशन पे, अब यहाँ पे लिख देंगे नाइन्थ। रैबिट आपका था सेकंड पोजीशन पे, आप यहाँ पे राइट करेंगे सेकंड, ठीक है। ये आपको कैसे पता लगेगा, पेज नंबर 48 पे भी हमने पढ़ा है, एक ट्रेन आपको बना के दी गई है, उसमें डिफरेंट एनिमल्स को बिठाया गया है और बताया गया है कि कौन सा एनिमल कौन सी पोजीशन पे है। आप वहाँ से देखते हुए, जैसे ये एग्जांपल में भी आपको बताया गया है कि लाइन आपका था फर्स्ट पोजीशन पे, उन्होंने साथ मेंशन किया हुआ है, लिखा हुआ है। इसी तरह आप भी लिखेंगे। क्रोकोडाइल आपका था सिक्स पोजीशन पे, वहाँ से हमने देख के लिख दिया यहाँ पे इसकी क्या पोजीशन है, सिक्स। इससे आपको क्या फ़ायदा होगा कि आपकी वन टू टेन काउंटिंग एक दफ़ा रिकॉल हो जाएगी, इसी तरह आपकी रिवीजन हो जाएगी उसकी। मोंकी था आपका फोर्थ नंबर पे, फोर्थ पोजीशन थी उसकी, जिराफी की नाइन्थ थी एंड रैबिट थी, रैबिट था आपका सेकंड नंबर पे, सेकंड पोजीशन पे।
नेक्स्ट देखें अब एलिफेंट है आपका। एलिफेंट कौन से नंबर पे आता है, कौन सी पोजीशन इसकी उन्होंने बताई थी ट्रेन में? टेंथ। सबसे लास्ट पे आपका था एलिफेंट, यहाँ पे आप टेंथ लिख देंगे, ठीक है। लाइन देखें ट्रेन में, लाइन की पोजीशन उन्होंने क्या बताई थी? फिफ्थ। टाइगर की पोजीशन आपके पास क्या बताई गई थी? फिफ्थ। और लाइन की हमने क्या लिखी थी? फर्स्ट। क्रोकोडाइल की भी मेंशन की है, मंकी की भी मेंशन कर दी है, जिराफ की भी, रैबिट की भी, टाइगर की भी और एलिफेंट की भी। अब ये देखें फ्रॉग है आपका, आप पेज नंबर 48 पे जब देखेंगे तो फ्रॉग की जो पोजीशन है वो है थर्ड, ठीक है। उसके बाद आपका ये आ जाता है डियर सेवन्थ, और एंड पे ये उन्होंने माउस की पोजीशन खुद मेंशन कर दी हुई है, इसकी पोजीशन है आपके पास एट्थ। एक दफ़ा दोबारा मैं आपको बता देती हूँ, हमने पेज नंबर 48 और 49 पे आज क्या पढ़ा है। ऑर्डिनल नंबर्स को देखते हुए ऑर्डिनल नंबर्स में उन्होंने डिफरेंट एनिमल्स को बैठाया हुआ था ट्रेन में, उसकी पोजीशन बताई हुई थी एनिमल्स की। आपने जस्ट वो पोजीशन देखनी थी वन से लेकर टेन तक। इसका मकसद क्या था कि आपकी एक दफ़ा रिवीजन हो जाए वन टू टेन नंबर्स की, वन टू टेन काउंटिंग की। और उसको देखते हुए आपने यहाँ जो मिसिंग बॉक्स दिए गए थे उनकी पोजीशन मेंशन कर दी। उन्होंने हमें क्या कहा था, look at this animals from the zoo train. 48 page number पे अभी आपने ट्रेन देखी थी, उसमें एनिमल्स बिठाए थे। वो कह रहे हैं उसको एक दफ़ा देख लें, they are in the wrong order but put them in the right order by writing in the box. वो आपसे कह रहे हैं यहाँ मिसिंग बॉक्स दिए गए हैं एनिमल्स को देखते हुए पिछले, पीछे 48 पेज नंबर पे, वहाँ पे आप मेंशन कर दें उनकी सही पोजीशन। वो साथ मेंशन की हुई थी आपने वो राइट कर दी। इसके लिए आपको स्पेलिंग्स भी साथ साथ याद करने पड़ेंगे, फिर ही आप सही तरह लिख सकते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे उन्होंने आपको ये बताया था कि लाइन जो है वो फर्स्ट पे था, हमने फर्स्ट लिख दिया। यहाँ पे इन्होंने ऑर्डर गलत दिए हुए हैं, लेकिन आपने यहाँ पे जब राइट करनी है पोजीशन तो हमें पता लग जाएगा कि क्रोकोडाइल कौन से नंबर पे था, कौन सी पोजीशन पे था, लाइन कौन सी पोजीशन पे था और मंकी कौन सी पोजीशन पे था। सो ऑन इस तरह हमने आज 49 पेज नंबर कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट हम पेज नंबर 50 से कल स्टार्ट करेंगे। आप इसकी रिवीजन करें, अच्छे से इसको समझें। इंशाअल्लाह कल न्यू लेक्चर हम करेंगे। Thank you.